हेलो दोस्तों S.k electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आप अच्छे रहोगे। दोस्तों एच डी वाला सेटअप बॉक्स है एम पी जी फोर और दोस्तों ये सस्ते नहीं आते, महंगे सेटअप बॉक्स आते हैं, कम से कम हज़ार हज़ार रुपये के आते हैं। वही सात सौ आठ सौ रुपये का तो मिनिमम मिनिमम मिलता है, किसी के यहाँ मिलता होगा तो। तो दोस्तों ये एच डी सेटअप बॉक्स आते हैं USB वाले। तो दोस्तों ये बिल्कुल डेड है, मतलब जो इसका नॉर्मल चार्जर तो चल ही नहीं रहा, जो बड़ा चार्जर लगा रहे हैं तो उसकी लाइट बंद हो जा रही है और बंद भी नहीं होती, कभी कभार चलती भी रहती है। तो दोस्तों इसमें से स्मेल आई थी काफ़ी सारी, उसके बाद में बंद हो गया, मतलब आग सी लगी थी इसके अंदर। कस्टमर ने कहा था कि इसके अंदर आग सी लगी थी, उसने कुछ करा होगा जब भी। तो अब देखिए हमने इसके छोटा चार्जर है इसी का ही, हम इसको लगा के दिखाते हैं। एक एम्पियर का है, बारह जी, जीरो बारह का, ठीक है, मतलब बारह वोल्ट का। तो हम इसको यहाँ पे दोस्तों अभी लगाएंगे आपके सामने। पहले आपको मैं वोल्टेज चेक करके दिखा देता हूँ। देखिए हमने मल्टीमीटर को वही बीस वोल्ट डी सी पे रखा और इसकी प्रोब मैं यहाँ पे अभी लगा के दिखाता हूँ सही से। मैं अभी कैमरे को सेट करूँगा अभी, जब आपको पूरा क्लियर तरीके दिखाऊंगा। और दोस्तों अगर आप hd box का वाकई में काम सीखना चाहते हैं, क्योंकि दोस्तों इनमें बहुत सस्ते प्राइस में ठीक हो जाते हैं, मैं आपको पूरा तरीका बताऊंगा इसको ठीक करने का। और दोस्तों वाकई में ठीक हो जाते हैं, काफ़ी चलते भी हैं। अब तक हमने बहुत सेटअप बॉक्स रिपेयर किया और चल भी रहे हैं, काफ़ी अच्छे चल रहे हैं। तो देखिए ग्यारह पॉइंट अठहत्तर के आसपास वोल्टेज आ रही है, सही है। दस साढ़े दस बजे तक भी ऑपरेट हो जाते हैं। देखिए जैसे हम यहाँ पे प्लग को लगा रहे हैं तो पूरा लगा दिया है पिन को। देखिए यहाँ पे कोई भी पावर की लाइट वगैरह, कोई डिस्प्ले वगैरह नहीं आई और चार्जर भी यहाँ पे ऑन है, पावर वगैरह सब आ रही है कम्प्लीटली, लेकिन हमारा ये नहीं चल रहा। अब दोस्तों इसको कंप्लीट ठीक करें। दोस्तों जो चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना यार, बिल्कुल फ्री चैनल है, अभी पहली बार खोल रहे हैं हम इसको, नया सेटअप बॉक्स है। अब दोस्तों इसको खोलते हैं, क्या समस्या आई होगी इसमें ऐसी। हमारे चैनल पे यही खास बात, जो भी आता है आपके सामने रिपेयर करते हैं, जैसा भी होगा हमें नहीं पता कैसा है, बस हमें रिपेयर करने लग जाते हैं और वीडियो बनाने लग जाते हैं, तो आपके सामने पेश कर देते हैं जैसे कि जैसी, ठीक है। तो दोस्तों इसलिए कहा जाता है वीडियो को लास्ट तक देखो, कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा, क्योंकि हमारी खुद की दुकान है, हमारा कोई ऐसा काम नहीं है कि कहीं से कुछ भी उठा लिया वो बना के दिखा दिया। हमारी दुकान है, यहाँ पे आता है कुछ ना कुछ रिपेयर होने के लिए और वही आपको डायरेक्ट दिखा दिया जाता है। तो जल्दी से इसका ढक्कन को ओपन कर लेते हैं और दिखाते हैं, क्योंकि दोस्तों ये रियल एक्सपीरियंस चलता है यहाँ पे, कोई ऐसा नहीं कि फालतू बना बनू के रख लो और भैया उसको कर दो रिपेयर कर करके दिखा दो, वो वाला काम नहीं है। यहाँ पे बिल्कुल रियल एक्सपीरियंस, कस्टमर लेकर आए सीधा वीडियो बनाओ, कहानी ख़त्म, जैसा भी है। तो दोस्तों जब फिजिकली चेक करेंगे तो फिजिकली हम चेक करें तो यहाँ पे एक आईसी में हमें फॉल्ट दिखाई भी दे रहा है, पहले हम और आईसी वाईसी देख लेते हैं इसकी कोई प्रिंट वगैरह, तो यहाँ पे सब ठीक दिख रहा है। लेकिन यहाँ पे जो देखिए आईसी है इसमें गोमड़ी सी निकल रही है, मतलब ये फुकसी रही है, ये ख़राब हो चुकी है। अब इसका नंबर क्या है वो बताऊँगा। ये जो आईसी लगी होती है कोने पे, ये दोस्तों पाँच वोल्ट और बारह वोल्ट के लिए और थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट के लिए होती है। तो ये काम क्या करती है, ये रेगुलेटर का काम करती है। दो हज़ार नौ आईसी होती है।
तो दोस्तों जल चुकी है क्योंकि मुझे इस, इस सेटअप बॉक्स के कंपोनेंट का पता है। ये कोने पे ज़्यादातर आईसी लगाई होती है, वहाँ पे ये कॉयल होती है, तो दो तीन हमारे ये डायोड लगाए गए होते हैं। तो ये 2009 आईसी होती है। ये आईसी का जो बीच वाला है ग्राउंड पॉइंट होता है, वो दोस्तों बॉडी से कनेक्ट रहता है। फ़िलहाल तो फुका हुआ है। अब हम देखें चार्जर को, हैवी चार्जर को लगा के दिखाते हैं, जिसमें पूरी बारह वोल्ट है, बारह साढ़े बारह वोल्ट। देखिए आपके सामने है, ठीक है। कोई काटा पीटी नहीं करी जाएगी वीडियो में, बिल्कुल आपको लाइव दिखाया जाएगा, ठीक है ना। ये देखिए चार्जर लगा दे जी, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो कोई भी लाइन वगैरह यहाँ पे नहीं आ रही है, ठीक है। और ये आईसी हमारी पूरी ख़राब है, इस वजह से हमारा ये सेट डेड है। अब ये नहीं है कि आईसी डालती है हमारा सेट चल जाए, ऐसा कुछ नहीं है कि आईसी डाल के भी चल सकता है, बिना आई आईसी हम दूसरी भी डाल दें जब भी नहीं चल सकता है, मतलब दोनों कंडीशन में कुछ भी हो सकता है। तो हम क्या करेंगे, इसमें पाँच वोल्ट बारह वोल्ट ये सभी चीज़ें फाइंड करेंगे। तो जहाँ पे पॉइंट लिखे हुए हैं, थ्री पॉइंट थ्री we लिखा हुआ है ग्राउंड से, एक प्रोब ग्राउंड पे लगा के, और फाइव वोल्ट ये सब चेक करेंगे तो हमारी कोई वोल्टेज हमें नहीं नजर आएगी। सबसे पहली पिन पर सबसे लास्ट की पिन पे ये देखिए कोई वोल्टेज नहीं आ रही जब हमारी पिन लगी हो बारह वोल्ट की, ठीक है। अरे है कि USB वाली पिन लगी होती है उसको भी हटा लेते हैं। पहला सबसे पहला ग्राउंड, सबसे लास्ट का फाइव वोल्ट का। तो यहाँ पे फाइव वोल्ट प्रेजेंट नहीं है, तो हमारी कोई भी वोल्टेज इसमें प्रेजेंट नहीं दिखाई दे रही, लेकिन बारह वोल्ट इसमें आ जा रही है अंदर की तरफ। तो दोस्तों सीधी सी बात है, जब ये आईसी रेगुलेटर ख़राब होएगी तो पाँच वोल्ट थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट तो सीधी सी बात है कहीं नहीं बनेंगी, तो वो नहीं बननी, उसका रीज़न है ये आईसी। तो हम क्या करेंगे, अभी हमारे पास एक मदरबोर्ड है उसमें से निकालेंगे। अगर वो आईसी ना भी होगी तो उसका भी सोल्यूशन आपको बताएंगे। भाई आपके पास आईसी नहीं है, दो हज़ार नौ आईसी ऐसे नहीं है जल्दी से आपको यहीं हर जगह मिल जाएगी, ऐसा नहीं है। मैं अभी आपको बताऊंगा उसका भी सॉल्यूशन। अभी मैं मशीन से पहले इस आईसी को उतारता हूँ, नहीं भी है ये आईसी तब भी आपको सॉल्यूशन बता दूंगा, वो मैं लास्ट में करके भी दिखा दूंगा, ठीक है। उस आईसी को आप उतार के फेंक दो, बस एक कंपोनेंट लगाना है आपको, उससे भी काम चल जाएगा, क्योंकि इसमें फाइव वोल्ट की ज़्यादा अर्जेंटली काम होता है, वो मैं बता दूंगा। तो पहले मैं इस आईसी को यहाँ पे निकाल लेता हूँ। मैंने जो दोस्तों इसका साउंड है वो म्यूट कर रखा है जो हम यहाँ पे काम करते हैं, क्योंकि दोस्तों कस्टमर बहुत सारे होते हैं, कोई अपना अपना कहता है, कोई अपनी अपनी चलाता है, तो वो वाला हम आपको नहीं सुनाते, आपका आपको डिस्टर्ब नहीं करते। तो दोस्तों हमने आईसी निकाल ली है। आईसी निकालने के बाद अगर आपके पास कोई मदरबोर्ड पुराना पड़ा है, ये आईसी है देखिए, ये 2009 आईसी है, इसमें कटिंग बनी होती है डॉट, वो उधर की तरफ पॉइंट रखना होता है। जैसे भाई आपने पीसीबी में यहाँ पे देखिए ये हमने निकाल दी, बीचों बीच देख सकते हो आप जैसे ग्राउंड पॉइंट बॉडी से अटैच था, ठीक है। एक तरफ कटिंग बनी हुई है, एक तरफ कटिंग नहीं है, जिधर कटिंग बनी हुई है उधर डॉट भी है एक छोटा सा। तो ऐसे ही हमें पुरानी आईसी को लगाना होगा, वहाँ पे डॉट बना हुआ है देखिए।
जैसे कोने पे आप डॉट देख सकते हो, मैंने मार्क करके दिखा दिया आपको, ठीक है। तो इस डॉट पे दोस्तों हमें उसी जो पुरानी आईसी लगाएंगे, नई आईसी लगाओगे, वो डॉट सेम होना चाहिए। अगर आप उल्टी लगा देते हो दोस्तों पिन आउट होकर वो ख़राब हो जाएगा। तो थोड़ा सा जूम करने की कोशिश करी हमने, तो उसमें दोस्तों आपका या तो मीटर छुप जाता या आपकी आईसी छुप जाती, तो इसलिए आपको पूरा क्लियरली ऐसे ही दिखा देंगे हम। तो हमारे पास एक मदरबोर्ड पड़ा हुआ है पुराना, तो हम उसमें से निकालेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक और आईसी ऐसी ही लगी हुई है 2009, तो इस आईसी को हम निकाल लेंगे, ठीक है। तो इस आईसी को निकालें, वैसे तो मार्केट में मिल जाती है, नहीं भी मिलती तो मैं आपको बताऊंगा उसका भी समाधान, क्योंकि भाई वो कोई देहाती एरिया में रहता है, कोई नगर एरिया में रहता है, कोई बहुत दूर दूर रहते हैं, ऐसा होता है उनके पास नहीं हो तो एक छोटी सी चीज़ होती है, वो मैं बता दूँगा, वो तो हर एक बंदे के पास होती है या कहीं भी आपको मिल जाएगी, पर वो बताऊँगा दोस्तों वीडियो के लास्ट में ही करके दिखाऊंगा, लगा ले बताऊँगा बताऊँगा नहीं, करके दिखाऊंगा सीधा। हमारे चैनल पे यही खास बात है, करके दिखाया जाता है। बहुत सी इन्फॉर्मेशन भी दी जाती है, लेकिन बहुत सी कर हर चीज़ ज़्यादातर करके दिखाने की कोशिश करते हैं हम। तो हमने सेट को ऑफ करके इस आईसी को ऐसे के ऐसे लगा देना। मैंने बताया था डॉट ऊपर और पीसीबी पे डॉट, वो बिल्कुल सेम मैच कर देना है आपको। तो मैं यहाँ पे इसको लगा देता हूँ, ऐसे ही आपको लगा देना है। आपको मशीन की टेम्परेचर क्या रहना चाहिए, आपका 350 डिग्री टेम्परेचर, और दोस्तों सौ अपनी दो या तीन पॉइंट पे अपना एयर रखनी है आपको, ठीक है। उसमें आपके ना तो कोई एसएमडी वगैरह ख़राब होंगे और ऐसे के ऐसे बिल्कुल आपका काम हो जाएगा, ठीक है जी। देखिए दोस्तों ये हमने आईसी लगा दिया 2009 नंबर, ठीक है। अब एक बार सेट को ऑन करने की कोशिश करते हैं कि ये हमारा काम होता नहीं होता है, पर उससे पहले एक बार सोल्डिंग अच्छे से कर देंगे, क्योंकि एसएमडी मशीन से कभी कभार एक आधी पिन पे सोल्डिंग अच्छे से नहीं हो पाती है, तो इसलिए हम दोबारा से आयरन बारीक आयरन से इस पर सोल्डिंग कर लेते हैं, क्योंकि हमने इसमें बिट दूसरी लगा रखी है, बारीक बिट आती है, एक मोटी बिट आती है, ठीक है ना। ये भी इनका भी एम एम का हिसाब होता है। तो देखिए दोस्तों हमने वहाँ पे फ़िलहाल क्या किया, डोरी को कर लिया है। अब ये कनेक्टर वापसी लगा देते हैं। ये सोल्डिंग हमने कर दी थी आपके सामने, और एक बार सेट को ऑन करने की कोशिश करते हैं। तो ये बारह वोल्ट प्रेजेंट है इसमें, ठीक है। मैं छोटा चार्जर लगाऊंगा, पहले चार्जर लगा चुका हूँ और सेट को ऑन करने की कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों अभी सेट ऑन नहीं हुआ है और यहाँ पे आईसी बहुत हल्की हल्की सी गर्म भी हो रही है। वो तो खैर हीटिंग की वजह से है, क्योंकि अभी उतारा थी आईसी। तो एक बार हम क्या करते हैं, मल्टीमीटर कंटिन्यूटी मोड पे लगा के ये चेक करते हैं कि कोई डायोड तो शॉर्ट नहीं है इसका आसपास का। तो डायोड तो दोस्तों कोई भी शॉर्टिंग नज़र नहीं आ रही है। जो हमारी कॉयल लगी है उस पर चेक करें, वो भी ठीक है। और आगे की तरफ जो डायोड लगे हैं उस पर चेक करते हैं और कॉयल वगैरह, तो सभी कुछ हमें करीब करीब ठीक दिखाई दे रहा है। ठीक है, कोई बात नहीं है भाई, सब कुछ ठीक दिखाई दे रहा है। बस ये आईसी बर्न थी, हमने आईसी चेंज करी, लेकिन फिर भी शायद नहीं चला। तो सबसे बड़ी मुसीबत की बात हो गई। अब क्या करेंगे, देखिए बड़े चार्जर से लगाया आपके सामने, कोई भी रेस्पॉन्स नहीं है, ना कोई लाइट है, ना कोई डिस्प्ले पे ऑन बूट वूट कुछ नहीं है। जैसे भाई बूट आता है ऑन होने पे, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। और यहाँ पे दोस्तों जो है आईसी थोड़ी बहुत हीट हो रही है। यहाँ पे दोस्तों मैं इस कनेक्टर को हटा देता हूँ USB वाले को, और अब इस पर वोल्टेज चेक कर लेता हूँ बीस वोल्ट लगा के, सबसे पहली पर सबसे लास्ट की जो कि पाँच वोल्ट आनी चाहिए थी। तो मैं यहाँ पे देखता हूँ तो कोई वोल्टेज नहीं आ रही, क्योंकि हमने देखिए कार्ड भी कनेक्ट कर रखा है बारह वोल्ट से और आईसी भी ठीक लगाई है, लेकिन फिर भी पाँच वोल्ट नहीं आ रही है। तो अब हम क्या करेंगे यहाँ पे दोस्तों, अलग से पाँच वोल्ट दे के देखेंगे। ऐसा हो सकता है पाँच वोल्ट की लाइन कहीं ना कहीं शॉर्ट हो सकती है। तो ये जो अठहत्तर जीरो पाँच रेगुलेटर लिया है हमने, ये है मेन चीज़। अब हमें रेगुलेटर लेना है अठहत्तर जीरो पाँच, अगर आईसी से आपकी बात नहीं बनती है, हो सकता है कि मदरबोर्ड में उसमें भी आईसी ये ख़राब हो। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट जो हैं वो ही फाइव वोल्ट से लग के आ रहे थे, मतलब बन के आ रहे थे। तो इसमें जो आईसी लगी हुई है रेगुलेटर, उसको ऐसी लगे रहने देना। अगर उसे आप हटा दोगे तो फाइव वोल्ट से थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट अपने आप ही बन जाएंगे। अब आपको करना क्या है, आपको अठहत्तर जीरो पाँच रेगुलेटर लेना है, या तो इसकी बॉडी पे आपको हल्की सी एक हीट सिंक लगा के जब माउंट कर देना है, कहीं भी लगा देना है, फिट कर देना है, या आपका एंटीने का जो सॉकेट होता है उसके पीछे की तरफ वो सारा एरिया ग्राउंड होता है, तो उस पर आपको अठहत्तर जीरो पाँच लगा करके बीच वाली पिन को खाली छोड़ देना है। तो पहले मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, ये मैंने यहाँ पे लगा दिया, नंबर देख लिए सेवन एट जीरो फाइव इसका नंबर है, जो कि हमारा बारह वोल्ट टू पाँच वोल्ट कन्वर्ट करता है। ये फिक्स नहीं है कि बारह वोल्ट से, नौ वोल्ट से अट्ठारह, बाईस, पच्चीस तक काम करता है और आउटपुट में पाँच वोल्ट ही देता है। तो अब हमें क्या करना है, पाँच वोल्ट पे शॉर्टिंग चेक करनी है, सबसे पहली पे और सबसे लास्ट की। देखिए यहाँ चार पिनें हैं ये USB की, ठीक है। तो इन पे सबसे पहले की पे और सबसे लास्ट की शॉर्टिंग चेक करनी है। तो एक प्रोब ग्राउंड पे लगाई, देखिए पहली बीप आ रही है और सबसे लास्ट की बीप आ रही है, ये गलत है। देखिए पहली बीप आ रही है और सबसे लास्ट की बीप आ रही है, ये जबकि नहीं आनी चाहिए। सबसे ऊपर की तरफ प्लस होती है, सबसे नीचे की तरफ माइनस होती है। तो हमें क्या करना है, अब पाँच वोल्ट लेने हैं आपको हैवी से। ये हमारे दोस्तों पाँच वोल्ट बीस एम्पियर के हैं, मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, चार पॉइंट पचानवे के आसपास है शायद ये, एक तरह के पाँच वोल्ट हैं, पर बहुत हैवी लोड के हैं हमारे पास ये। देखिए फोर पॉइंट नाइन्टी फोर। तो मैं क्या करूँगा, एक ग्राउंड पिन इसकी दोस्तों इस पर लगा दूंगा, जो हमारा निगेटिव है, ग्राउंड पॉइंट है USB का, और जो इसके प्लस पे है मैं इसको लगाऊंगा। तो जैसे मैंने प्लस पे लगाया, इसमें हल्का सा स्पार्क हुआ, कहीं धुआं सा उठा हल्का सा, तो शायद मुझे लगा इसकी शॉर्टिंग रिमूव हो चुकी है, क्योंकि जब इसके प्लस पे लगा दोगे ना आप, भाई प्लस आप नीचे की तरफ से देख सकते हो, जैसे आप बोर्ड खोलोगे तो एक तो पिन ग्राउंड से पूरे बोर्ड से अटैच रहेगी, एक पिन दोस्तों बिल्कुल खाली रहेगी सबसे ऊपर की, तो वो हमारी दोस्तों प्लस की पाँच वोल्ट होती है, ध्यान रखना, ठीक है। तो दोबारा से देखते हैं, पाँच वोल्ट दे करके अगर मैं पैनल पे देख रहा हूँ तो सिर्फ मुझे एक लाइट आई है, बाकी कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है। और बाकी आई सी आई सी देखते हैं, कोई गर्म वरम तो नहीं हो रही है। पाँच वोल्ट देने पे इसको अलग से पाँच वोल्ट और बारह वोल्ट दोनों प्रेजेंट होने चाहिए जब आपका सेट ऑन हो सकता है। अगर आपकी मेन आईसी नहीं गई होगी, मेन आईसी का भी पता लगाने का तरीका है, मैं अभी दिखा दूँ आपको। ये आपको इस तरह से रोक के रखने थे आपको पाँच वोल्ट की जगह, ठीक है भाई। ये ज़रूरी है कि शॉर्टिंग निकलनी है कहाँ पे है फाइव वोल्ट में। आप देखते हैं दोबारा से कंटिन्यूटी मोड पे लगा के भाई बीस बाईस ओम्स आते हैं उसमें। देखिए अब आ रहे हैं, और एक पे पूरा बीप आ रहा है, एक पे बीस बाईस के आसपास आ रहे हैं, ठीक है। तो जो बीस बाईस है उस पे से हम एक जंपर उठाएंगे और एक बारह वोल्ट पे जंपर उठाएंगे, दो तार लेंगे अलग से, ठीक है। अब आपको देखते रहना है, ठीक तो करेंगे भाई कुछ ना कुछ तो लास्ट तक समाधान। अब हमें दो तार लेने हैं, अठहत्तर जीरो पाँच की पिन नंबर वन पे बारह वोल्ट देनी है, जो कि आपका पीछे की तरफ कनेक्टर लगा हुआ है बारह वोल्ट का उस पे से। और दोस्तों इसके आउटपुट जो है पिन नंबर थ्री, इस पे से दोस्तों पाँच वोल्ट उठा के आपने जो ये USB की पिन हटाई थी जहाँ से जिक, उसके फाइव वोल्ट वाली पिन पे हम लगा देंगे, पाँच वोल्ट दे देंगे, तो बारह से पाँच कन्वर्ट हो जाएगी ऑटोमेटिक जब आप दोस्तों उसमें लगाओगे पिन को चार्जर में, सेटअप बॉक्स में लगा दोगे चार्जर की, तो दोस्तों पाँच वोल्ट कन्वर्ट हो जाएगी। तो जो रेड कलर का तार है, यानी कि एक तरह का ऑरेंज कलर का तार है, वो हमने दोस्तों फाइव वोल्ट के लिए लिया है, येलो कलर का बारह वोल्ट के लिए। ग्राउंड इसको देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ग्राउंड इसे ऑलरेडी निगेटिव मिल चुका है। तो दोस्तों जो पाँच वोल्ट वाला पिन है USB की, हम इस पर पाँच वोल्ट वाला अठहत्तर जीरो पाँच की तार लगा देंगे, ठीक है, लगा दिया। और हमने ये जो पीली तार है इसको हम यहाँ पे जो कनेक्टर है हमारा बारह वोल्ट का, इसके प्लस पॉइंट पे लगा देंगे, यहाँ पे हल्की सी सोल्डिंग करके, ठीक है जी। तो इससे क्या होगा दोस्तों, हमारी बारह वोल्ट तो प्रेजेंट रहेंगी रहेंगी बोर्ड में, ठीक है, जो कि L N B L N B को चलाने के वोल्टेज देने के लिए वो कन्वर्ट भी होती है, जैसे जैसे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल चैनल चेंज होते हैं वो चेंज हो जाती है। और 3.3 वोल्ट और दोस्तों अपने सेंसर वगैरह के लिए, और 5 वोल्ट अपने डिस्प्ले के लिए, मतलब ऑपरेटिंग कराने के लिए मेन आईसी। तो अपने आप तीनों वोल्टेज पर फिक्स रहेंगी। तो यहाँ पे हमने लगाया और अभी यहाँ पे कुछ भी नहीं हुआ, पर लेकिन हल्का सा देखिए धुआं निकला, देखिए कोयल के पास से हल्का सा धुआं निकला पाँच वोल्ट देने के बाद प्रॉपर। अभी यार डिस्प्ले में कुछ नहीं है। तो छः पिन की एक और आईसी लगी हुई होती है रेगुलेटर, वही मुझे शॉर्ट लग रही है, तो मैं इसको हटा देता हूँ यहाँ से। जस्ट इसके पीछे ही कनेक्टर के पीछे होती है छः पिन की। ये भी दोस्तों अपने 3.3 वोल्ट और 5 वोल्ट को मजबूत कराने के लिए और लाइन को देने के लिए, क्योंकि डबल USB होती है तो उसमें थोड़ा हैवी कराने के लिए होती है, तो दोनों ही रेगुलेटर ख़राब थे। दोस्तों देखिए इसमें पावर का इंडिकेटर तो आ चुका है, पावर का इंडिकेटर आ चुका है, लेकिन डिस्प्ले पर भी कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। शायद डिस्प्ले का कनेक्टर भी लूज़ हो सकता है, इस वजह से भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो मैं एक बार सेट को ऑफ़ करके दोबारा ऑन करता हूँ। देखिए ऑन किया दोस्तों, बूट आ गया लिखा हुआ, हमें बहुत खुशी हुई। देखिए ये देखिए बी डबल ओ टी लिखा हुआ आ चुका है, देख सकते हो आपके सामने है। और सेट को दोबारा देखिए जीरो जीरो एट टू इसमें आ चुका है कोड बना हुआ भी। देखिए डिस्प्ले कनेक्टर हिल रहा है, शायद इसकी डिस्प्ले हिल रही है, बाकी ये चल चुका है सेट। देख सकते हो ये सेट चल चुका है। ये देखिए डिस्प्ले कनेक्टर हिल रहा है, थोड़ी थोड़ी डिस्प्ले आपको दिखाई दे रही होगी। ये जो कनेक्टर है हिल रहा है। मैं अभी आपको सेट को ऑफ करके दोबारा दिखाता हूँ अच्छे चला के। ये हमारा सेटअप बॉक्स चल चुका है आपके सामने। देखिए अब दोबारा से दिखाता हूँ अच्छे तरीके से। देखिए इसमें डिस्प्ले आ चुकी है और ये आउटपुट में सब सिग्नल वगैरह सब दे देगा। तो दोस्तों आपके सामने हमारा देखिए सेटअप बॉक्स ओके हो चुका है। एक अठहत्तर जीरो पाँच लगाया हमने, आपके सामने सेटअप बॉक्स क्लियर हो चुका है। ऐसे ही हमने पहले भी काफ़ी सारे सेटअप बॉक्स रिपेयर कर रखे हैं, काफ़ी अच्छे चल रहे हैं, कस्टमर के यहाँ कोई दिक्कत नहीं आई है, बहुत बढ़िया सेटअप बॉक्स चल रहे हैं, कोई भी समस्या अभी तक नहीं आई है। और यकीन मानिए दोस्तों ये रिपेयर हो जाते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि रिपेयर नहीं होते, बस करने वाला चाहिए, थोड़ी मेहनत लगती है, समय लगता है और आपको भी समय देना होता है इस चीज़ में। तो दोस्तों आपको ये प्यारी सी वीडियो कैसी लगी, हमने खूब मेहनत करके आपके लिए वीडियो बनाई, आपको समझाया, आपको समझाने का तरीका कैसा लगा हमारा बता देना दोस्तों। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना दोस्तों। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। आपने बहुत प्यार दिया वीडियो को लास्ट तक देखा, आपने देख लिया तरीका देख लीजिए हमने कैसे कैसे लगाया, ये कैसे कैसे आपको समझाया, सभी चीज़ें कंप्लीट है। तो आज के इतना ही, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। आपका दिन शुभ हो, आप सभी अच्छे रहें, खुश रहें, भगवान आप सभी को खुश रखे।